नमस्कार, मैं हूं मौली सक्सेना, आईटीडीसी मीडिया की संवाददाता। आइए जानते हैं आखिर क्या है नेशनल हेराल्ड केस, आखिर क्यों भेजा गया राहुल गांधी और सोनिया गांधी को समन। दरअसल नेशनल हेराल्ड समाचार पत्र आज़ादी के पहले का अखबार है, जिसकी शुरुआत देश के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने 1938 में की थी। नेशनल हेराल्ड का प्रकाशन एसोसिएटेड जर्नल्स लिमिटेड नाम की कंपनी करती थी। इस कंपनी की स्थापना 20 नवंबर 1937 में की गई थी और नेहरू के अलावा 5000 स्वतंत्रता सेनानी इसके शेयर होल्डर्स थे। यह कंपनी दो और दैनिक समाचार पत्रों का प्रकाशन करती थी, उर्दू में कौमी आवाज़ और हिंदी में नवजीवन। यह कंपनी किसी एक व्यक्ति के नाम पर नहीं थी। आज़ादी की लड़ाई के दौरान नेशनल हेराल्ड स्वतंत्रता सेनानियों की आवाज़ को स्थान देने वाला प्रमुख मुखपत्र बन गया। इस पत्र का उद्देश्य कांग्रेस के विचारों और चिंताओं और संघर्ष को मंच प्रदान करना था। नेहरू इस अखबार में संपादकीय लिखते थे और ब्रिटिश सरकार की नीतियों की कड़ी समीक्षा आलोचना करते थे। अंग्रेजी सत्ता को अखबार का ये तेवर चुभने लगा और आखिरकार 1942 में अंग्रेजों ने इस समाचार पत्र को प्रतिबंधित कर दिया। 1945 में इस अखबार को फिर से शुरू किया गया। नब्बे के दशक में ये अखबार घाटे में आने लगे। साल 2008 तक एजेएल पर 90 करोड़ रुपए से ज़्यादा का कर्ज चढ़ गया। तब एजेएल ने फैसला किया कि अब समाचार पत्रों का प्रकाशन नहीं किया जाएगा। 2011 में घाटे में चल रही इस कंपनी के होल्डिंग यंग इंडिया लिमिटेड को ट्रांसफ़र कर दिए गए। यंग इंडिया लिमिटेड कंपनी की शुरुआत साल 2010 में हुई और राहुल गांधी इसके डायरेक्टर बने। कंपनी में छिहत्तर प्रतिशत हिस्सेदारी राहुल गांधी और उनकी मां सोनिया गांधी के पास रखी गई। शेष 24 फीसदी कांग्रेस नेताओं मोतीलाल वोरा और ऑस्कर फर्नांडिस के पास थी। 2012 में भाजपा के नेता और देश के नामी वकील सुब्रमण्यम स्वामी ने नेशनल हेराल्ड मामले में सोनिया गांधी, राहुल गांधी, मोतीलाल वोरा, ऑस्कर फर्नांडिस, पत्रकार सुमन दुबे और टेक्नोक्रेट सैम पित्रोदा के खिलाफ मामला दर्ज कराया। तब केंद्र में कांग्रेस नेतृत्व वाली यूपीए की सरकार थी। सुब्रमण्यम स्वामी ने दावा किया कि वाईआईएल ने 2000 करोड़ रुपए से अधिक की संपत्ति और लाभ हासिल करने के लिए गलत तरीके से निष्क्रिय प्रिंट मीडिया आउटलेट की संपत्ति को अधिग्रहित किया। स्वामी ने यह भी आरोप लगाया कि वाईआईएल ने करीब 90 करोड़ रुपए की वसूली के अधिकार हासिल करने के लिए सिर्फ 50 लाख रुपए का भुगतान किया था, जो एजेएल पर Congress party का बकाया था। यह राशि पहले अखबार शुरू करने के लिए कर्ज के रूप में दी गई थी। उन्होंने यह भी आरोप लगाया कि एजेएल को दिया गया कर्ज अवैध था, क्योंकि यह पार्टी के फंड से लिया गया था। 2014 में ईडी ने इस केस की जांच शुरू की। ईडी यह पता लगाना चाहती थी कि क्या केस में किसी तरह की मनी लॉन्ड्रिंग हुई है। ईडी की जांच चलती रही। 26 जून 2014 को अदालत ने सोनिया गांधी और राहुल गांधी को आरोपी के रूप में अदालत में समन किया। सितंबर 2015 में ईडी ने फिर से इस केस की जांच शुरू की। 19 दिसंबर 2015 को सोनिया गांधी और राहुल गांधी इस मामले में पटियाला कोर्ट में पेश हुए और अदालत द्वारा उन्हें जमानत मिल गई।
2016 में भी इस केस में सुनवाई चलती रही। सुप्रीम कोर्ट ने सोनिया गांधी और राहुल गांधी के खिलाफ चल रहे मामलों की सुनवाई पर रोक लगाने से इनकार कर दिया। 2018 में केंद्र सरकार ने छप्पन साल पुराने स्थायी पट्टे को समाप्त करने का फैसला लिया। इसके अलावा हेराल्ड हाउस परिसर से एजेएल को इस आधार पर बेदखल करने का फैसला किया कि एजेएल कोई प्रिंटिंग या पब्लिकेशन गतिविधि नहीं कर रहा था, जबकि इसी काम के लिए बिल्डिंग को उन्नीस सौ बासठ में आवंटित किया गया था। हालाँकि 5 अप्रैल 2019 को सुप्रीम कोर्ट ने अगली सूचना तक सार्वजनिक परिसर अधिनियम 1971 के तहत एजेएल के खिलाफ कार्रवाई पर रोक लगाने का आदेश दे दिया। अब इसी मामले में ईडी ने सोनिया गांधी और राहुल गांधी को पूछताछ के लिए तलब किया है। आपको बता दें, कांग्रेस नेता राहुल गांधी से सोमवार को नेशनल हेराल्ड मामले में करीब तीन घंटे लंबी पूछताछ की गई। सूत्रों के मुताबिक उनसे उनके बैंक अकाउंट से लेकर यंग इंडिया समेत कई सवाल किए गए। वहीं दूसरी ओर कांग्रेस नेताओं और कार्यकर्ताओं ने सड़क पर विरोध प्रदर्शन भी किया। आज के लिए बस इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ। Mauli Saxena, ITDC news.